कई बार क्या होता है ना कि न्यूज़पेपर के कुछ पेज अपलोड होने में टाइम लगता है, तो आपको बताया था ना कि सातवां, आठवां, नौवां पेज अभी अपलोड नहीं हुआ। इसे हम लोग इन तीन पेज को इस क्लास में देख लेते हैं। तीन भाइयों ने दस रुपए के उत्पाद से बनाई तीन सौ करोड़ की कंपनी। रुपए का उत्पाद बेचकर आप देखें दस रुपए का उत्पाद बेचकर तीन सौ करोड़ रुपए की कंपनी बनाई जा सकती है। सुनने में भली ही अटपटा लगे, लेकिन चंडीगढ़, पंचकुला और मोहाली की तीन युवाओं ने पैसा ऐसा करके दिखाया। सौरभ मुंजाल, निखिल डोडा और सौरभ भूता, भूताना ने दो हज़ार सत्रह में लाहौरी ये स्थानीय स्तर पर सेंधा नमक के लिए प्रयुक्त संज्ञा वेव रेजेस नाम से स्टार्टअप शुरू किया। दो हज़ार तेईस में सोलह राज्यों तक लाहौरी जीरा, कच्चा आम और नींबू फ्लेवर की बोतलें पहुंच चुकी हैं। अब यह नया नाम नहीं है। और आप देखिए, आप लोगों के लिए भी मोटिवेशनल स्टोरी हो सकती है। अगर आपकी दिलचस्पी है स्टार्टअप में तो आप भी कर सकते हैं स्टार्टअप संस्कृति। और आप देखिए भली भांति ये फल फूल भी रही है। श्री अन्न और तकनीकी तकनीक के मिश्रण से स्वावलंबन संग सेहत की खुराक, ये आप देखिए, और मोटे अनाज पर ध्यान भी दिया जा रहा है, तो ये भी आपके लिए मोटिवेशन। खेती में जिज्ञासा ने खोली रहा है। संतू के परंपरा, सत्तू के परंपरागत स्वाद में नवाचार की झोंक, ये आप देख लीजिए। दूसरे दिन भी बंगाल के सिनेमाघरों में नहीं दिखाई गई है द केरल स्टोरी। जो आप देख रहे हैं कि केरल स्टोरी आई हुई है मूवी, और जिसमें कहा जा रहा है कि पच्चीस हजार से ज्यादा लड़कियों को धर्म परिवर्तन करवाया गया, अन्य देशों में भेजा गया, उसी पर आधारित एक बात हो रही है। फर्टिलाइजर जिहाद को खत्म करने के लिए काम के लिए करेंगे काम, हेमंत बिस्वा शर्मा कह रहे हैं। त्र्यंबकेश्वर मंदिर का मुद्दा स्थानीय लोगों पर छोड़ा जाए, राज ठाकरे कह रहा है। ये राज ठाकरे आप देख रहे हैं कि एमएनएस महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख हैं। ये भी आप देखिए, मरने के बाद छह लोगों को जिंदगी दे गया केरल का दसवीं का टॉपर। ये आखिरी अंगदान की बात होती है। और आप देखिए हमारे देश में एक परंपरा कम देखने को मिलेगी, लेकिन आप देखेंगे कि अगर मान लीजिए भगवान ना करे किसी की डेथ आप देखिए रोड एक्सीडेंट में हो जाती है, तो उसके शरीर के अंग उसके काम के तो बचते नहीं है। तो आप देखिए अगर उसे किसी और को दान दे दिया जाए तो बहुत सारे लोगों की जान बचाई जा सकती है। सीबीआई करेगी असम महिला पुलिसकर्मी की मौत की जांच। आप देखिए लेडी सिंघम के नाम से मशहूर तीस वर्षीय जून मोही राभा की कार दुर्घटना में मौत हो गई थी ना, तो उसी उन्हीं की बात हो रही है। ये आप देखिए संपादकीय पाठ है, इसे भी पढ़ लिया करिएगा। ये प्रीलिम्स में, मुख्य परीक्षा में, इंटरव्यू में, और एक आपको सामान्य जानकारी भी मिल जाती है यहाँ से। साइबर संसार के अंधियारे कोने, ये आप देखेंगे आजकल साइबर हमले भी काफी हो रहे हैं। अगर आप खुशकिस्मत हैं कि आपके साथ कभी कोई साइबर फ्रॉड नहीं हुआ है, तो सरकार को ऐसे लोगों की मिसाल देश के सामने रखनी चाहिए। आपके किसी साइबर फ्रॉड से बच जाने की अकेली वजह यह नहीं है कि आप क्रेडिट, डेबिट या एटीएम कार्ड या मोबाइल बैंकिंग या डिजिटल लेन देन का कोई भी काम करते समय बेहद सतर्क रहते हैं, बल्कि इसका एक कारण आपका डिजिटल प्रबंधों को लेकर संकोच और कुछ मायनों में डिजिटल अज्ञान भी हो सकता है। वरना हालात यह है कि इंटरनेट की मामूली जानकारी रखने वालों के आगे बेहद पढ़े लिखे लोगों और डाटा और रुपए पैसे की को संभालने वाले सरकारी तंत्र के प्रबंधक तक निहायत कमजोर साबित हो रहे हैं। और सरकार इसे लेकर संजीदा है और तेजी से बढ़ रहे साइबर फर्जीवाड़े रोके जाएं। एक ताजा पहल मोबाइल ट्रैकिंग सिस्टम बनाना है। हाल ही में लॉन्च किए गए केंद्रीय उपकरण पहचान रजिस्टर यानी सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्टर के जरिए यह व्यवस्था बनाई जा रही है कि देश में अगर कोई शख्स शख्स चोरी अथवा खो जो चुके अपने मोबाइल फोन को ट्रैक करना और उसे ब्लॉक करना चाहे तो ऐसा कर सकता है। अभी तक ऐसी सुविधा एप्पल के आईफोन में ही धार धारकों को ही उसकी निर्माता कंपनी एप्पल आई आईडी के नाम से प्रदान करती थी, लेकिन अब सी ई I R से हर कोई अपने सामान्य एंड्रॉयड फोन में भी ऐसा कर सकेगा। यह प्रबंध साइबर फर्जीवाड़ों की जड़ पर प्रहार कर सकता है और बशर्ते आम लोगों लोग इसके बारे में जागरूक हों और इसे इस्तेमाल करना सीख जाएं। आमतौर पर ज़्यादातर साइबर या डिजिटल धांधलियों का केंद्र वह स्मार्टफोन ही होता है, जिसमें व्यक्ति की पहचान और डिजिटल लेन देन के इंतजाम विभिन्न ऐप के जरिए किए गए हैं। साइबर फर्जीवाड़े के ता, के तार सिर्फ इंटरनेट से ही नहीं जुड़े हैं। बर्तन कपड़े से लेकर मोबाइल के बदल बदले में जीरे धनिए का लालच देकर पुराने मोबाइल फोनों की खरीद फरोख्त, सिम हासिल करना, फर्जी आधार कार्ड बनवा लेना, यह सब हमारे देश में इतना आम हो गया है कि अपराध की नीयत से कोई भी व्यक्ति सैकड़ों सिम, आधार कार्ड और लाखों की निजी जानकारियां हासिल कर लेता है। और सबसे ज़्यादा मुश्किल उन लोगों के लिए है जिन्हें बैंकिंग, खरीदारी के वर्चुअल विकल्प मजबूरी में अपनाने पड़े हैं और जिन्हें साइबर उपायों की जानकारी बिल्कुल नहीं है। ऐसे लोग एटीएम से पैसे निकालने के लिए अक्सर अनजान लोगों लोगों की मदद लेते हैं और इसी तरह जो ओटीपी वन टाइम पासवर्ड लेन देन में जरूरी बनाया गया है उसकी जानकारी भी सहजता से किसी भी को दे देते हैं। समस्या का दूसरा पहलू देश में हुई डिजिटल क्रांति से भी जुड़ा है। देश में 1 जुलाई 2015 से शुरू हुए डिजिटल इंडिया नामक कार्यक्रम का पवित्र उद्देश्य वैसे तो देश के गांव-गांवों में ब्रॉडबैंड पहुंचाना और हर नागरिक को हाई स्पीड इंटरनेट से जोड़ना है और इससे प्रत्येक नागरिक को सरकारी योजनाओं का लाभ मिलेगा और बैंकिंग, पढ़ाई, खरीदारी के अलावा असंख्य काम घर बैठ बैठे हो सकेंगे। और संदेह नहीं कि बीते सात वर्षों में इंटरनेट आधारित कामकाजी की यह व्यवस्था हमारे जीवन में काफ़ी गहरे बैठ गई है। और कोरोना काल में तो हालात ऐसे बने कि इंटरनेट के बगैर पत्ता हिलना भी नामुमकिन लगने लगा, लेकिन इससे उससे कई गुना ज़्यादा सिर दर्द हैकरों, साइबर फर्जीवाड़ी करने वाले अनगिनत लोगों की फौज ने पैदा किया है। ये साइबर अपराधी झारखंड के बदनाम हो चुके कस्बे जामताड़ा से लेकर हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली एनसीआर तक की गलियों और अंधेरे कमरों में कंप्यूटर के पीछे मौजूद और हर दिन लोगों को चूना लोगों को चूना लगाने की नई नई युक्तियां बढ़ा रहे हैं। और डिजिटल इंडिया की एक बेहद सकारात्मक पहल को ज़्यादातर मामलों में बेरोजगार और आईटी के बेहद मामूली जानकारों से ने पलीता लगा दिया। हैरानी होती है कि सरकारी विभागों और जनता को साइबर छल छदम से बचाने के जम्मा जिन पढ़े लिखे कर्मचारी अधिकारियों के कंधों पर है, उन्हें कुछ अल्प शिक्षित शिक्षितों ने न्यूनतम संसाधनों के बल पर अपनी साइबर ठगी से ठेंगा दिखा दिया है। और देश का डिजिटल इतिहास ऐसे ही साइबर धांधलियों से अटा पड़ा है। ताजा किस्सा हरियाणा के नूह इलाके का है, जहां बैठे साइबर लुटेरों ने हरियाणा, दिल्ली से लेकर अंडमान निकोबार तक के लोगों को करोड़ों रुपए का चूना लगा दिया। फर्जी सिम और आधार कार्ड के जरिए बैंक में बैंकों में खोले गए फर्जी खातों में एक रकम देश भर में साइबर ठगी के करीब अट्ठाईस हजार मामलों के मामलों के जरिए पहुंची है। अकेले नूह इलाके के चौदह गांव में अप्रैल माह के अंत में पांच हजार पुलिसकर्मियों की टीम ने एक साथ छापेमारी कर एक सौ पच्चीस संदिग्ध हैकरों को पकड़ा। तो पता चला कि इन्होंने थोड़े ही वक्त में ही देश भर के हजारों लोगों को तरह तरह का लालच देकर अपने जाल में फंसाया। और इस गिरोह के पास से दर्जन भर राज्यों में सक्रिय तीन सौ सैंतालीस सिम कार्ड पाए गए और जिनका इस्तेमाल साइबर जालसाजी के लिए हो रहा था। और जिन दो सौ उन्नीस फर्जी बैंक खातों और एक सौ चालीस यूपीआई खातों में आम लोगों की करोड़ों रुपए की जमा पूंजी के ये जम ठग जमा कर रहे थे, उनका केंद्र राज्य राजस्थान के भरतपुर जिले में पाया गया है। और जामताड़ा से आगे निकलकर दिल्ली एनसीआर की गलियों और हरियाणा राजस्थान के चौक चौराहों तक पहुंच चुका है। और साइबर अपराधी अब अंतर्देशीय या फिर अंतर्राष्ट्रीय इस पर स्तर पर गिरोह बनाकर काम कर रहे हैं। इसलिए खातों से उड़ाई गई रकम रातों रात एक देश से बाहर दूसरे ठिकानों पर चली जाती है और ऐसे में देश के कानून बेमानी हो जाते हैं। और यही समस्या मोबाइल ट्रैकिंग जैसी तकनीक प्रबंधों की है। ऐसे में सरकार का यह जिम्मा बनता है कि वह कानून बनाने के साथ कड़ी सजा के प्रावधान भी करें और साइबर थानों में दर्ज कर हर शिकायत और कार्रवाई सुनिश्चित करें। यदि साइबर अपराधियों की धरपकड़ कर उन्हें बेहद सख्त सजा देने में तेजी नहीं लाई गई तो आप देखेंगे यह मर्ज एक ला, लाइलाज महामारी की तरह ही बढ़ता जाएगा। डिजिटल मामलों के जानकार लेखक एफ आई एस ग्लोबल से संबंधित जुड़े हुए हैं। इनका नाम है अभिषेक कुमार सिंह। इनके द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। और एक बात याद रखिएगा, लालच में तो फंसिए ही मत। अगर जहां लालच आया लुटने की संभावना बढ़ जाती है। विश्व का मनोरंजन करता पाकिस्तान, ये हास्य व्यंग लिखा जा रहा है। हमारे पड़ोस में इन दिनों आईपीएल से ज़्यादा रोमांच तो है ही, बॉलीवुड फिल्मों से ज़्यादा मजा भी आ रहा है। आप देख रहे हैं कि जिस तरह से इमरान खान चर्चा में बने हुए हैं। पिछले में दो हज़ार के नोट का हिस्सा कुछ पिछले नकदी मूल्य के अनुसार हिस्सेदारी इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक, ये आप देखिए दो हज़ार तेईस में ये दस दशमलव आठ परसेंट है और दो हज़ार सत्रह में पचास दशमलव दो परसेंट है थी। ये आप देखिए वापसी लिए गए ना, तो उन्हीं की बात हो रही है।
यह भी छोटा कॉलम लिखा जाता है। कार्य सिद्धि, रावण के साथ कई दिन युद्ध करते देख विजय की आशंका से भयभीत विभीषण ने श्री राम से पूछा, भगवान रावण तो विशाल रथ पर आरूढ़ है, आपके पास ना रथ है ना पदयात्रा है, ऐसे में आप रावण को कैसे पराजित कर सकेंगे? यद्यपि इस आशंका के पीछे विभीषण का राम के प्रति आघात प्रेम था। चलिए देख लिया करिएगा, मन हुआ करे तो अच्छे कॉलम लिखे जाते हैं। ये आप देखिए 2000 का नोट बंद हुआ है, जो आरबीआई ने फैसला लिया है वापसी का, उसी की बात हो रही है। बंद नहीं हुआ है, वापसी का फैसला लिया है। जनप्रतिनिधियों की सुरक्षा, जनप्रतिनिधियों को इस बात की चिंता जरूर करनी चाहिए कि उन पर इतना ज्यादा खतरा क्यों है, जबकि वे ही तो है जनता को निर्भर रहने का संदेश देते हैं। बिहार की सुरक्षा व्यवस्था का विश्लेषण करें तो पता चलेगा कि आम लोग भले ही सुरक्षित महसूस कर रहे हो, लेकिन सुरक्षा की यही भावी हमारे जनप्रतिनिधि नेताओं के मन में नहीं आ पाता है और उन्हें भारी सिक्योरिटी की जरूरत होती है। आप सोचिए, नेताओं ने ही चुना है आपको, जनता ने ही चुना है, उसी से डर है आपको। अब प्रिंट की सजा, प्रिंट की जा सकेगी, अब प्रिंट की जा सकेगी वैक्सीन। अभी टीकों को रखने के लिए कोल्ड स्टोरेज की जरूरत होती है और जिससे उन्हें दूर दराज के इलाकों में भेजना मुश्किल होता था, हो जाता है। चलिए, जरूरतमंद लोग, लोगों तक वैक्सीन पहुंचाना हमेशा आसान नहीं होता है। कई टीकों की कोल्ड स्टोरेज की आवश्यकता होती है और जिसकी वजह से उन्हें दूर दराज के इलाकों में भेजना मुश्किल हो जाता है। ऐसे इलाकों में टीकों के लिए आवश्यक बुनियादी ढांचा नहीं होता है। मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के शोधकर्ताओं ने इस समस्या का एक नया समाधान खोजा है। उन्होंने एक चलता फिरता वैक्सीन पेंटर विकसित किया है जो एक दिन में वैक्सीन की सैकड़ों खुराक का उत्पादन करने में सक्षम होगा। अच्छी बात है। ये भी छोटे छोटे आप देखिए कॉलम लिखे जाते हैं, देख सकते हैं। दर्शकों के बंटवारे की वामपंथी चाल। हाल में दो फिल्मों का प्रदर्शन एक ही दिन हुआ है, एक द केरल स्टोरी और एक अफवाह। फिल्म अफवाह का निर्देशन सुधीर मिश्रा ने किया है, जो बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से पिट गई है। फिल्म के पक्ष में माहौल बनाने के लिए सुधीर ने रिलीज से पहले एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने दस कश्मीर फाइल की चर्चा की और लिबरल्स जैसे शब्दों का भी जिक्र किया। सुधीर की छवि एक संजीदा फिल्मकारों की है। ऐसे में ट्वीट में उन्होंने जिस प्रकार हमारे और उनके दर्शकों की चर्चा की, उनसे जुड़ी निहितार्थों को भी समझना जाना चाहिए। आजकल आप देख रहे हैं कि बॉलीवुड हो चाहे मूवियाँ हो, दो भागों में बटी हुई है, तो उसी पर रहती है सब। पढ़ते रहा करिएगा। एक खुश दिखने का बढ़ता बोझ फिर से देख लिया करिए। महात्मा बुद्ध ने लगभग तीन हजार साल पहले प्रवृत्ति और निवृत्ति के मध्य का मार्ग सुझाया था। बुद्ध कहते हैं कि जीवन में शांति की इच्छा रखने वालों की अपनी स्थिति को स्वीकार करना होगा, सुख को भी दुख को भी। चलिए देख लिया करिएगा। जन जन की बात की बात, ये आप देखिए किताब खरीद सकते हैं अगर आपकी दिलचस्पी हो तो। वनांचल के सेना सेनानियों का योगदान, आज़ादी के अरण्य सेनानी।
किताबों में दिलचस्पी हुआ करे तो ये किताबें ले सकते हैं आप लोग। सभ्यताओं का संघर्ष व इतिहास का गल्प एक उपन्यास एक ऐसा थ्रिलर है जिसे कथा में अप्रत्याशित मोड़ लाते हुए उसकी भयावहता को समझने और उसका शांतिपूर्ण समाधान पाने की चाहत में लिखा गया है। तो इस तरह से तीन पेज आपके छूटे हुए थे और इस तरह से आज का न्यूज़पेपर कवर हो जाता है आपका। आज संडे है, आज रात में नौ बजे हम लोग मिलेंगे, तो आप लोग अपने सवाल लेकर तैयार रहिए। आपका कोई सुझाव हो, सवाल हो मेरे लिए तो आप लोग ज़रूर बताया करिएगा, ठीक है।